केरल के कोजी कोड एरपोर्ट पर शुकुरवार की देश शाम भायानक विमान हाथसा हुआ जिससे पूरा देश दुखी है भारी बारिश की वजह से लैंडिंग करते वक्त एर इंडिया एक्स्प्रेस का विमान फिसला तो सीधे 50 फीट गहरी खाई में जा गिरा और विमान दो हिस्सों में तूट गया इतने भायानक हाथसे के बावजू इस विमान पर 191 लोग सवार थे जिन में से 170 लोगों की जान बचा ली गई कुछ लोगों की हालत गंभीर है जबकि 16 लोगों की मौत हो गई इन 16 लोगों में विमान के पाइलेट कैप्टन दीपक वसंत साथे भी हैं जिन्होंने अपनी जान गवाते हुए 170 यात्रियों को बचाया IFS अफसर परवीन कासवार ने उन्हें श्रधांज़ी देते हुए कहा रिस्पेक्टिट सर आप इंडियन एरफोर्स में डेकोरेटड पाइलट थे और आपने सिविल एविएशन जॉइन करने से पहले एरफोर्स में बहतरीन काम किया कैप्टन और विंग कमांडर दीपक वसंत साथे को नमन कैप्टन दीपक साथे बेहद अनुभवी पाइलट वो एर इंडिया एक्स्प्रेस 737 में जाने से पहले एर इंडिया के एरबस 310 के पाइलट रह चुके थे इतना ही नहीं वो एरफोर्स के टेस्ट पाइलट रह चुके थे जो बहुत सारे एरफ्राफ्ट पर टेस्ट करते हैं एंडिया के 58 में बैच के पास आउट थे 1981 में एरफोर्स में कमिशन हुए 22 साल तक एरफोर्स में सर्विस दी 2003 में कैप्टन साथे ने रेटार्मेंट ली बत और विंग कमांडर एरफोर्स से रेटार हुए 127 पाइलट कोर्स में स्वॉर्ड ओफ ओनर केरल हाथसे में जान गवाने वाले कैप्टन दीपक साथे हिंदुस्तान एरोनाटेक्स यानी एचल में भी टेस्ट पाइलेट रह चुके उन्हें बोईंग 737 उडाने का अच्छा खासा अनुभव था दुबाई से केरल लोटे एर इंडिया एक्सप्रेस के फ्लाइट नंबर I-X-1344 को भी वही उडा रहे थे ये प्लेन दुबाई से शाम के 4 बचकर 45 मिनिट पर उडा था प्लेन में सवार कुल 191 लोगों में 174 वयस क्यात्री, 10 नवजात, 2 पाइलेट और 5 क्रू मेंबर शामिल थे जिनने वंदे भारत मिशन के तहत दुबाई से भारत लाय जा रहा था झाल